हेलो दोस्तों, मेरा नाम है shiva bhasin और आप देख रहे हैं Digital Buddy india। आज हम बात करेंगे call extension के बारे में, जैसे कि call extension क्या होता है, इसके एडवांटेज क्या हैं और इसको हम कैसे लगा सकते हैं अपनी एड्स के अंदर और इसको कैसे बना सकते हैं। चलो फिर शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, अगर आप सीखना चाहते हो Digital Marketing बिल्कुल ईजी और सिंपल वे में, तो आज ही सब्सक्राइब करें Digital Buddy india को और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलो वापस आते हैं टॉपिक पे। सबसे पहले हम ये समझते हैं call extension क्या होता है। जैसे आपको नाम से ही आइडिया हो गया होगा, कॉल प्लस extension मतलब गूगल हमें एक ऐसा extension प्रोवाइड करवाता है जिसको यूज करके हम अपने फ़ोन नंबर को अपनी एड्स में शो करवा सकते हैं। इसको समझने के लिए कुछ इमेजेस में शो करता हूं आपके सामने, जिससे आपको बेटर आइडिया हो जाएगा कि किस टाइप के होते हैं call extension और कैसे शो होते हैं हमारे मोबाइल में, कैसे शो होते हैं हमारे डेस्कटॉप या लैपटॉप में। ठीक है, स्लाइड ओपन करता हूं मैं आपके सामने। सबसे पहले हम देखते हैं कि फ़ोन में कैसे शो होगा ये call extension. सबसे पहले आपकी हेडिंग आएगी, उसके बाद आएगा आपका फाइनल यूआरएल, आपका आ गया डिस्क्रिप्शन, और सबसे नीचे आप देख रहे हैं कॉल का एक बटन आएगा और यहाँ पे आपका नंबर आएगा। अगर कस्टमर को शो होती है आपकी एड फोन में, तो डायरेक्टली क्लिक करके कॉल के बटन पे आपको कॉल कर सकता है, जिससे आपका सीटीआर काफ़ी इंप्रूव होता है और लीड आने के चांसेस भी काफ़ी बढ़ जाते हैं आपके। अब देखते हैं हम डेस्कटॉप या लैपटॉप पे कैसे शो होता है call extension. जैसे फ़ोन में हो रहा था सबसे नीचे शो हो रहा था, इसमें फाइनल यूआरएल के आगे शो होता है फ़ोन नंबर आपका, तो इजीली फाइंड कर सकता है आपका कस्टमर इस नंबर को और आपको डायरेक्टली कॉल भी कर सकता है। अब बात करते हैं इसको लगाने का एडवांटेज क्या है या बेनिफिट क्या है इसको लगाने का। तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि आपका यूज़र इजीली आपका नंबर फाइंड कर सकता है और डायरेक्टली आपको कॉल कर सकता है। उसको क्लिक करके एक ऐड के अंदर जाने की, फिर कॉन्टैक्ट के अंदर जाने की, आपका नंबर फाइंड करने की ज़रूरत नहीं है। उसको स्टार्टिंग में आपका फ़ोन नंबर मिल गया। अगर वो इंटरेस्टेड है आपकी सर्विस के अंदर, आपके प्रोडक्ट के अंदर, तो आपको डायरेक्टली कॉल कर सकता है और आपके यूज़र से कस्टमर में कन्वर्ट हो सकता है। अब हम ये समझते हैं किन को ये यूज़ करना चाहिए। मोस्टली जो यूज़ करेंगे इसको, अगर आप एक सर्विस सेल करते हैं, मान लेते हैं Digital Marketing सर्विस सेल करते हैं आप, पेस्ट कंट्रोल की करते हैं या कोई भी एक्स वाई जी कोई भी सर्विस आप सेल करते हैं, तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं call extension. या फिर आप हाई वैल्यू प्रोडक्ट सेल करते हैं तो आपको यूज़ करना चाहिए call extension को। I hope आपको यहाँ तक वीडियो क्लियर हो गई होगी कि क्या होता है call extension, हमें क्यों बनाना चाहिए, इसके एडवांटेज क्या होते हैं। अब हम सीखेंगे इसको बनाना प्रैक्टिकली। तो ओपन कर लेते हैं google ads को, हमने ऑलरेडी ओपन किया हुआ है।
अब जैसे ही ओपन करेंगे आप आ जाएंगे इस पेज पे। इसके बाद आपको जाना है, ये देख रहे हैं आप एड्स एंड एसेट का ऑप्शन, इस पे आप क्लिक करेंगे। आप जैसे ही क्लिक करेंगे एड्स एंड एसेट पे, इसमें दो ऑप्शन ओपन होते हैं आपके सामने, एक होता है एड्स का, एक होता है एसेट का। आपको जाना है एसेट्स में, क्लिक किया हमने एसेट्स पे। अब आपके जितने भी एसेट्स होंगे, जितने भी extension होंगे यहाँ पे शो होंगे। हमें बनाना है न्यू extension, तो हम क्लिक करते हैं प्लस साइन पे। ऑलरेडी हम साइट लिंक extension और कॉल आउट extension बना चुके हैं। आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा इन दोनों का ही, कि आप सीख सकते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं और इनको हमें कब लगाना चाहिए और कैसे बना सकते हैं हम इनको। आज हमें बनाना है call extension, तो हम क्लिक करते हैं कॉल पे। अब यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है अकाउंट लेवल पे आप सेट कर सकते हैं, या फिर किसी स्पेसिफिक कैंपेन पे आप लगाना चाहते हैं सिर्फ इसको, या फिर किसी एड ग्रुप पे लगाना चाहते हैं आप इस call extension को, वो भी लगा सकते हैं आप इसके थ्रू। आपको बस क्लिक करना है कैंपेन पे और यहाँ पे जितने भी कैंपेन होंगे आपकी लाइव यहाँ पे शो हो जाएंगी और आप टिक करके उसको लगा सकते हैं इसलिए। ऐसी एड ग्रुप लेवल है, आपने क्लिक किया एड ग्रुप पे और जितने भी एड ग्रुप होंगे पहले आपकी कैंपेन शो होंगी और कैंपेन के अंदर जितने भी एड ग्रुप होंगे यहाँ पे शो होंगे आपके, और आप क्लिक करके लगा सकते हैं उसको भी। तो हम बना लेते हैं अकाउंट लेवल पे। यहाँ से अपने स्टेट को चूज कर लेते हैं हम, हमारी इंडिया है तो हम इंडिया को लेते हैं और यहाँ पे हम एक फ़ोन नंबर डाल देते हैं। ठीक है जी। इसके बाद एक ऑप्शन आता है यहाँ पर डेज एंड आवर्स का। इसके अंदर आप चूज कर सकते हैं कि किस दिन किस टाइम पे आपके जो call extension है शो हो। मान लेते हैं हम चाहते हैं सिर्फ हमारा सैटरडे और संडे को शो हो, जो हमारे कस्टमर है, हमारे यूजर है, हमारी वेबसाइट पे ज़्यादा आते हैं उस दिन, या हमारे क्लिक होने का चांसेस जो हमने पास्ट में कैंपेन रन्स किए हैं उनसे हमें आइडिया हो चुका है कि जो हमारे यूज़र हैं वो सैटरडे संडे को ज़्यादा आते हैं, ज़्यादा क्लिक होती है हमारी एड्स पे। तो हम चाहते हैं सैटरडे संडे को ही हमारा extension शो हो, तो हम ऐसे भी कर सकते हैं इसके थ्रू। और सेकंड हम अपनी टाइमिंग डाल सकते हैं इसके अंदर। मान लेते हैं दस बजे आपका ऑफिस ओपन होता है, तो हमने डाल दिया टेन ए एम और यहाँ पे डाल दिया इसको, मतलब आप चूज कर सकते हैं ऑफिस टाइमिंग भी। मान लेते हैं लैंडलाइन फोन का नंबर डाला हुआ है आपने, तो आप इसके अंदर ये भी डाल सकते हैं कि आप चाहते हैं इसी टाइमिंग पे आपको कॉल आए सिर्फ। यहाँ पे डाल दिया हमने छः बजे, मतलब आप गूगल को बता रहे हैं कि दस से छः के बीच में ही आपका extension शो होना चाहिए वो सैटरडे संडे में। ठीक है जी। यहाँ से आपको कर देना है इसको सेव।
अब जो extension है आपका मोबाइल में ऐसे शो होगा, लास्ट में आपका नंबर आएगा, जैसे मैंने आपको इमेजेस में बताया था पहले, जैसे मैंने आपको इमेजेस में बताया था वैसे इसमें शो होगा लास्ट में नंबर मोबाइल के अंदर आपका, और डायरेक्टली कस्टमर कॉल कर सकता है, ये क्लिकेबल होगा नंबर। अगर आपकी एड ओपन होती है डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे तो ऐसे शो होगा आपका फ़ोन नंबर या फाइनल यूआरएल के जस्ट आगे। I hope आपको क्लियर हो चुका होगा कि क्या होता है call extension, कैसे इसको बनाते हैं, क्या इसके एडवांटेज हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल कीजिए सब्सक्राइब ऐसी वीडियो देखने के लिए। Bye bye, take care.